तो इस हफ्ते कुछ ज़्यादा ही कंटेंट आ गया यार, टीजर्स, ट्रेलर्स, मूवीज, सीरीज, सब कुछ पे मैं वीडियो सेपरेट नहीं बना सकता था क्योंकि उसका एक बहुत बड़ा रीजन है, आलस। तो मैंने सोचा कि क्यों ना सब कुछ एक वीडियो में डिस्कस कर लिया जाए। तो बिना किसी देरी के हीरोगिरी शुरू करते हैं। फर्स्ट is taaza khabar. तो सच बताऊं तो मैंने अब तक taaza khabar का सीजन वन नहीं देखा था, लेकिन मुझे लगा कि अब सीजन टू आ चुका है तो ये सही टाइम है। और मैं एक्चुअली में सीजन वन में ही बहुत ज़्यादा इंप्रेस हो गया था। देखो, मैं मानकर चल रहा था कि ये भुवन बम का पहला ओटीटी शो है तो हिट एंड मिस हो सकता है, लेकिन ये शो बहुत ही केयरफुली लिखा गया है। मैं ये तो बिल्कुल नहीं कहूंगा कि कोई ग्राउंड ब्रेकिंग प्लॉट था या स्टोरी थी इस सीरीज की या फिर कुछ जीनियस शिट कर दिया उन लोगों ने, but each and every episode of this series is gripping. और जो सभी एक्टर्स ने एक्टिंग करी है, भुवन बम जो लीड एक्टर है उन्होंने भी बहुत ही बढ़िया काम किया है मेरे हिसाब से। इस सीरीज की अच्छी बात यह है कि ये सीरीज छोटी है भाई, ये मिनी सीरीज में काउंट होगी। इसके एपिसोड्स की लेंथ भी छोटी है और हर एपिसोड ना क्लिफ हैंगर पर खत्म होता है। और कभी कभी तो ये सीरीज डार्क भी हो जाती है यार। सीजन टू में कुछ चीजें हो चुकी है जो मेरे हिसाब से बहुत रुला देने वाली है। अगर आपको सीजन वन अच्छा लगा था तो आप सीजन टू भी ट्राई कर सकते हो, ये भी वैसा ही है। यहाँ पर ज्यादा ट्विस्ट है और ज्यादा कॉमेडी ऑफ एरर है। और मैं कहूँगा कि जावेद जाफरी का जो कैरेक्टर है वो मुझे काफी सही लगा क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से प्ले किया है भाई, वो ऑरा फील होता है बंदे का। इस शो ने ना काफी ज्यादा इंस्पिरेशन ली है वास्तव से, हेरा फेरी से, which is a good thing. लेकिन मैं कहूँगा कि जो सीजन टू के लास्ट एपिसोड में जो चीजें होती है ना, वहां पर मेरे ख्याल से कुछ लोग डिबेट करेंगे कि यार मतलब मेरे हिसाब से वहां पर लॉजिक थोड़ा ज्यादा मिसिंग हो गया था। हालांकि ये सीरीज वरदान पर है और ऐसा वरदान किसी को नहीं मिलता है रियल लाइफ में, तो लॉजिक की बात हमें नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर भी वहां पर चीजों को थोड़ा और ग्राउंडेड रखा जा सकता था। मेरे कहने का ये मतलब है कि जावेद जाफरी का जो कैरेक्टर है वो हजारों करोड़ों में डील कर रहा है, लेकिन उसके पास सिक्योरिटी के लिए दो चार लुखे लोग होते हैं। Anyway, we should now move on to the next topic, which is Devara. Devara was so close to become another shit mass film, लेकिन मुझे लगता है कि स्टोरी ने इसको बचा लिया। इवन दो जो स्टोरी है वो बहुत ही ज्यादा बेसिक है। ऐसी स्टोरीज आपने ना पहले भी बहुत सारी फिल्म्स में देखी होगी, लेकिन फिर भी जो मूवी का फर्स्ट हाफ है ना वो आपको हुक तो करता है। मैं सच बताऊं तो जो फर्स्ट हाफ का ट्रीटमेंट है ना वो बड़ा ही के जी एफ टाइप का लगता है। ऐसा कि ऐसा लगता है कि मूवी को के जी फाइव किया गया है। मूवी जो है वो फ्लैशबैक में चल रही होती है, एक मसीहा की कहानी बता रहे होते हैं कि वो कैसे उसका ओरिजिन हुआ था, क्या हुआ था, और आज का है किसी को पता नहीं है। तो हाँ, फर्स्ट हाफ में वो कैरेक्टर्स को सेटअप कर देते हैं और इंटरवल तक काफी सारे ट्विस्ट भी आ जाते हैं और एक मेजर ट्विस्ट भी आता है। बट प्रॉब्लम वही है कि हर चीज को एक्सटेंड करते हैं ये लोग। कुछ सीक्वेंस चल रहा है तो वो चले ही जा रहा है, प्लॉट आगे मूव नहीं कर रहा होता, स्टोरी आगे मूव नहीं कर रही होती, तब सेंस नहीं बनता है चीजों का। साफ साफ ऐसा लग रहा था कि कोई डायरेक्टर को फोर्स कर रहा है कि भाई दो घंटे पैंतालीस मिनट से कम की फिल्म नहीं होनी चाहिए, और ये चीज उसे गन पॉइंट पर कही गई थी। अब क्योंकि एक मास एंटरटेनर फिल्म थी तो लॉजिक की बात हमें नहीं करनी चाहिए, बट फिर भी काफी सारे सीन्स में लॉजिक बिल्कुल ही मिसिंग था। ऊपर से जो रात के सीन्स है ना, उनकी सिनेमेटोग्राफी बहुत बेसिक टीवी सीरियल टाइप की थी मैं कहूंगा। अगर आपने थ्री हंड्रेड फिल्म की जो टीम है, अगर आप उसको लेकर आए हो तो एटलीस्ट उनको अच्छा कैमरा और लाइटिंग तो दो यार। लेकिन सिर्फ यही नहीं था जो फिल्म को डुबाता है। मूवी का असली नुकसान होता है सेकंड हाफ में। मतलब मैं इरिटेट हो गया था यार वो बिना सिर पैर के कैरेक्टर्स को देखकर, और जो जाह्नवी कपूर का कैरेक्टर है ना, उसकी राइटिंग इतनी ज्यादा बेकार है।
तो Telugu cinema needs to work on their female characters यार। बाय the way film की जो एंडिंग है वो सेटअप करती है सेकंड पार्ट को। जो एंड है वो एक ट्विस्ट के साथ में खत्म होता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मैं एक्साइटेड हूँ इसका दूसरा पार्ट देखने के लिए। नहीं भी बनाओगे तो भी मुझे चलेगा। तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप लोग ये फिल्म ओटीटी पर देखना, लेकिन अगर आप एनटीआर के फैन हो तो जरूर थिएटर जाओ, एंजॉय करो, क्योंकि ये प्रॉपर एनटीआर के फैंस को दिमाग में रखते हुए फिल्म बनाई गई है। वरना तो ये जस्ट अनदर मास फिल्म है जो कि स्ट्रगल करती है अपने bad screen play, bad characters और बैड सिनेमेटोग्राफी की वजह से। ओके, तो अब बात करते हैं last of us season 2 के टीजर की। भाई this is one of the best teasers I have seen in a while. मतलब जो सॉन्ग यूज किया गया है टीजर में, जो थोड़े बहुत डायलॉग्स हमें सुनने को मिले हैं, वो बताते हैं कि सीजन 2 कितना ज्यादा सैड और डिप्रेसिंग होने वाला है, ये उसकी मेन वाइब होने वाली है। लेकिन टीजर के अंदर एक मॉन्टाज भी था जिससे ये भी पता चल जाता है कि इस सीरीज के अंदर एक्शन भी बहुत सारा होगा, बहुत सारे ज़ॉम्बीज भी होंगे। इसका जो पहला सीजन था वो काफी लंबा था, 9 एपिसोड्स थे और जो लेंथ थी एपिसोड्स की वो भी काफी ज्यादा थी। तो हाँ, ये लोग काफी सारी चीजें दिखा सकते हैं एक ही सीजन के अंदर, ये लोग काफी सारी चीजों पर एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। टू बी ऑनेस्ट मैं एक्साइटेड हूँ ये देखने के लिए कि जुअल कैसे अपने पापों को हैंडल करेगा, उसने जो बुरे काम किए उनको कैसे वो हैंडल करेगा, क्योंकि वो गंदा आदमी तो बन चुका है। वैसे दूसरी तरफ हमें टीजर ये भी बताता है कि कुछ नए कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस होने वाले हैं सीरीज के अंदर और वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसा मैंने सुना है इस कहानी के लिए। अब देखो, जितना मुझे पता है ना, लास्ट ऑफ अस का जो पार्ट 2 गेम है वो एक ठीक ठाक एंडिंग दे देता है शायद से इस सीरीज को, लेकिन अब पार्ट 3 पर भी काम चल रहा है, यानी कि स्टोरी आगे कंटिन्यू होगी। तो मेरे ख्याल से जो एचबीओ की सीरीज है ये भी आगे कंटिन्यू करी जाएगी और मुझे एचबीओ पर पूरा भरोसा है और उम्मीद भी है कि वो एक बहुत ही अच्छा शो बनाएंगे। वैसे टीजर के अंदर एक जो सीन आता है ना जिसमें स्नो के अंदर खूब सारे ज़ॉम्बीज भगते हुए आ रहे होते हैं और ये लोग वॉल के ऊपर से देख रहे होते हैं, भाई वो एपिक शिट था यार, और उससे मुझे लॉन्ग नाइट यानी कि गेम ऑफ थ्रोन्स की याद आ गई। I am really very excited for this show. हालांकि इन्होंने टीजर के अंदर रिलीज डेट ना बता के गद्दारी कर दी, पर, पर फिर भी जब भी आएगा हम लोग Twitch पर इसकी वॉच पार्टी करेंगे, तो सी you on Twitch. एक और ट्रेलर आया था फिल्म Ballerina का, जो कि जॉन विक के यूनिवर्स की फिल्म है, लेकिन इसे चैड स्टेलेंस्की डायरेक्ट नहीं कर रहे हैं, पर जो वाइब है ना फिल्म की, ऐसा लग रहा है कि हाँ भाई उन्होंने ही डायरेक्ट करा है इसे। मैं जॉन विक यूनिवर्स का बहुत बड़ा फैन हूँ। Part 1 is still one of the greatest action films of all time. लेकिन इस यूनिवर्स के अंदर ना बहुत सारी अजीब चीजें भी होती है। हमारे जो बाबा यागा है ना, वो तब ही मरते हैं जब वो चाहेंगे, और वो जिंदा भी तब हो जाते हैं जब वो चाहेंगे। पर मैं नहीं चाहता कि वैसा ट्रीटमेंट Ballerina को मिले। लेकिन अगर ट्रेलर की बात करें तो यार क्या कुछ नहीं दिखा दिया उन्होंने ट्रेलर के अंदर। एक सीन था जिसमें एना डी आर्मस का कैरेक्टर Ballerina एक आदमी के मुंह में बम फिट करती है और फिर दरवाजा बंद करती है, उसके पीछे वो बम फटता है। भाई वो कूल था यार। ऊपर से फिल्म में कुछ इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स और भी होने वाले हैं। फिल्म में खुद साक्षात बाबा यागा भी है और नॉर्मन रीडस एक्टर जो है वो भी इसमें है, पता नहीं उनका क्या रोल रहेगा। और एना दी आर्मस एज Ballerina, ये तो परफेक्ट लग रही है यार, मतलब मैं तो क्यों ही मना करूंगा। लेकिन जो यूएसपी है इस फिल्म की वो वही है जो जॉन विक की होती है, कूल एक्शन सीक्वेंसेस, इतने क्रिएटिव और इतने कूल जो आपने किसी और फिल्म में देखे ही नहीं होंगे। और ट्रेलर उसकी झलक देता भी है जब वो आइस एंड वाटर वाली फाइट होती है। Ballerina आने में ना अभी बहुत ज्यादा टाइम बचा है, ये अगले साल जून में आएगी, बट फिल्म ऑलरेडी अपनी हाइप बना चुकी है and I hope the film delivers. Next is Jigra's trailer. तो Jigra का जब पोस्टर आया था और जो पहला टीजर आया था ना, तभी से फिल्म जो है कन्विंसिंग तो लगने लग गई थी। और अब जब ट्रेलर देखा है तो भाई सबसे पहले तो ना कुछ समझ में नहीं आया कि आखिर एग्जैक्टली क्या चल रहा है। और ट्रेलर ऐसा ही होना चाहिए कि आपको हुक भी कर ले और आपको ज्यादा कुछ बताए भी नहीं फिल्म के बारे में। और जैसी इस फिल्म की सिनेमाटोग्राफी है ना, वैसा कुछ मैंने इंडियन फिल्म में तो नहीं देखा है यार, कुछ अलग ही है बिल्कुल। और इतना अलग है कि शायद से ऑडियंस ही डिवाइड हो जाए। कुछ लोग पसंद करेंगे, कुछ लोग इसकी बुराई करेंगे, बट I am hoping कि ये जो कोरियन सिनेमाटोग्राफी इन्होंने यूज करी है ना, ये थिएटर के बड़े पर्दे पर बहुत ज्यादा अच्छी लगने वाली है। बाय the way trailer देखते हुए मैंने एक चीज नोटिस करी कि आलिया भट्ट का जो कैरेक्टर ना, वो जिस तरीके से बातें कर रहा है, वो जो चीजें कर रही है ना, ऐसा लग रहा है कि ये एनिमल फिल्म है but in an alternate universe, जहां पर लीड कैरेक्टर आलिया भट्ट है। थोड़ी सनकी सी लग रही है, ऐसा लग रहा है कि उसका एक मोटिव है जिसको लेके वो बहुत इमोशनल है और उस मोटिव के लिए वो दुनिया जला देने के लिए तैयार है। देखो अभी तो मुझे नहीं पता कि ये फिल्म अच्छी होने वाली है बुरी होने वाली है, लेकिन मैं बहुत ज्यादा क्यूरियस हूँ कि वसंत बाला ने इस बार क्या बनाया है। तो हाँ, मैं तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने वाला हूँ इस फिल्म का। इसके बाद एक इंटरेस्टिंग ट्रेलर और आया था Sinners का। अगर आप डायरेक्टर का नाम जाने बिना इस ट्रेलर को देखोगे ना तो आपको लगेगा कि भाई ये जॉर्डन पीले ने फिल्म बनाई है, he is back with another banger. लेकिन रायन कूगलर है इस फिल्म के director. The concept looks amazing. ये ट्रेलर ना ज्यादा कुछ बताता नहीं है, लेकिन जितना कुछ रिवील करता है ना उससे आपकी जिज्ञासा तो बढ़ जाएगी। और सच कहूं तो ये मेरे टेस्ट की फिल्म लग रही है यार कि some dark shit is going on, कुछ मिस्ट्री भी है with some horror element. Michael B Jordan और रायन कूगलर की जो जोड़ी है वो ऑलरेडी हिट है और लग रहा है कि इस बार भी कुछ कमाल ही होने वाला है। वैसे सुना तो मैंने ये कि जो फिल्म है ये वैम्पायर्स के बारे में होने वाली है, बट I am sure कि इसमें और भी ज्यादा ट्विस्ट होंगे। वैम्पायर की जो कहानी है उसमें भी कुछ ट्विस्ट होगा, वैम्पायर्स के जो टाइप है उसमें भी कुछ ट्विस्ट होगा। Let's see कि Sinners एग्जैक्टली किस बारे में है। अब इस हफ्ते हर कोई टीजर्स रिलीज कर रहा था तो टी सीरीज ने भी एक टीजर फेंक के मारा bhool bhulaiyaa 3 का, और इस फिल्म में विद्या बालन एज मंजुलिका रिटर्न कर रही हैं। देखो सबसे पहले तो she was too good in the first film, she was the lead and she was terrifying. लेकिन इस टीजर से ऐसा लग रहा है कि इस कैरेक्टर को पूरा गूफी बना दिया है यार। अगर आप साइड बाय साइड कंपेयर करोगे ना तो दोनों ही मंजुलिका बिल्कुल डिफरेंट लग रही है, even though the actress is same. अब ये फर्क आया है ऑब्वियसली डायरेक्टर की वजह से और इस अजीब सिनेमाटोग्राफी की वजह से। मतलब कैमरा क्या मुंह में ही घुसा दोगे क्या? मैं सच में इस कैरेक्टर को बर्बाद होते हुए नहीं देखना चाहता हूँ यार। Manjulika was always terrifying, she was never funny, she was always furious, और ये उसकी आंखों में दिखता था। एनीवे, भूल भुलैया की जो यूएसपी है ना वो है उसकी कॉमेडी, लेकिन इस टीजर के अंदर हमें कहीं भी कॉमेडी देखने को नहीं मिली, पता नहीं क्यों नहीं डाला। I hope कि उन्होंने कॉमेडी का लेवल तो एटलीस्ट मेंटेन करके रखा हो, एटलीस्ट पिछली फिल्म जितना हो या उससे तो बेटर ही हो यार। देखो पिछली फिल्म जो थी ना उसकी टाइमिंग सही बैठ गई थी ऑडियंस के साथ में, शायद से उस समय और कुछ कंटेंट आया नहीं था और फैमिलीज ने फिल्म देखी थिएटर में, लेकिन हर बार ये चीज नहीं होगी। But I am still rooting for Kartik Aaryan. मैं चाहता हूं कि उनकी ये फिल्म हिट हो, मैं चाहता हूं कि मुझे ये फिल्म पसंद आई क्योंकि भूल भुलैया मुझे अच्छी लगती है। But on the other hand I think I am ready for another disappointment. By the way मैं आपको कुछ मूवीज रिकमेंड करना चाहूंगा जो मैंने इस महीने देखी थी और Twitch पर इनकी वॉच पार्टी भी करी थी। 21 Jump Street, Forgotten, Talk to Me, 12 Angry Men, Looper और हाँ द नाइट हाउस. ये सभी फिल्म इंटरेस्टिंग है, आपका देखने का मन हो तो देख लेना। बाकी अगर वीडियो चलेगी तो लाइक और शेयर कर देना। आपको मिलूंगा अगली वीडियो में।
So tell me you got it right now. But you got it all right now. Tell me and you got it right now, now, now. How, how?